Hello students, तो आज आप लोग के लिए मैं लेके आया हूं बिहार बोर्ड के ट्वेल्थ sent up examination में मैथमेटिक्स का जो क्वेश्चन हो चुका है, मैथमेटिक्स का जो एग्जामिनेशन हो चुका है उसके ऑब्जेक्टिव का तो मैंने साठ का solution डाल दिया था। आज मैं जो है वो पंद्रह subjective के solution आप लोगों के लिए लेके आया हूं और इसको बहुत अच्छे तरीके से मैंने किया है। तो शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ देख लीजिए, क्योंकि आगामी की जो परीक्षाएं आएगी हो सकता है उसमें डायरेक्टली ये प्रश्न आ जाए या फिर इससे संबंधित प्रश्न रहेंगे तो आपको हल करने में काफ़ी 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 आसानी होगी। नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं हूं राहुल सर और आप देख रहे हैं C W H online study support and app support. अगर आप न्यू विजिटर हैं या हमेशा हमारे चैनल को विजिट करते हैं बट अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकॉन दबा दें, ऑल का नोटिफिकेशन ऑन करें और शामिल हो जाएं हमारे साथ एजुकेशन की महाक्रांति में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इसके साथ ही अगर आप ट्वेल्थ क्लास के लिए, टेंथ क्लास के लिए अगर तैयारी करना चाहते हैं ऑनलाइन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप हमारे चैनल पर बने रह सकते हैं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, जो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है वो पूछ रहा है कि एक फलन, एक फंक्शन दिया हुआ है यहाँ पे, क्या इसका प्रतिलोम फलन प्राप्त होगा, है ना। अगर होगा तो ठीक, नहीं होगा तो कारण दे। क्या निम्नलिखित वास्तविक चर के वास्तविक मानित फलन फलन का प्रतिलोम फलन प्राप्त होगा, कारण दे, यानी कि इनवर्स फंक्शन प्राप्त होगा, है ना, गिव रीजंस। तो चलिए इसको मैंने बना रखा है, चलिए देखिए कैसे बनाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए पहले f of x is equal to mod of x दिया हुआ है, तो मैंने देखिए एक रियल नंबर का सेट लिया है, इधर भी एक रियल नंबर का सेट लिया है और मोड फंक्शन इस पे लगाया है। तो देखिए इधर तीन एलिमेंट को दर्शाया है, ऊपर से डॉट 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 लेके आया हूँ, माइनस वन, जीरो और वन, और फिर नीचे डॉट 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 ले गया हूँ, ऊपर माइनस इन्फिनाइट और नीचे प्लस इन्फिनाइट। आप चाहें तो यहाँ यहाँ दे सकते हैं। इधर भी मैंने रियल नंबर लिखा है और इधर भी मैंने डॉट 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 करके तीन एलिमेंट्स यहाँ पे लिखे हैं। तो देखिए माइनस वन का मोड जो है वो हमारा प्लस वन होता है, जीरो का मोड हमारा जीरो होता है और प्लस वन का मोड भी हमारा वन होता है। ऐसे कंडीशन में देख लीजिए, और ऊपर में सारी चीज़ें उसी प्रकार से चलते रहेगी। तो यहाँ पे देख लीजिए कि ऐसे कंडीशन में माइनस वन का मोड भी वन है, वन का मोड भी वन है और जीरो का मोड जीरो है। ठीक है, ये हमारा एफ हो गया। अब मैंने एक फंक्शन लिखा जी, जी जो बिल्कुल बिल्कुल एफ के जो है वो उल्टे तरीके से लिखी गई है। जी हाँ, यहाँ पे मैंने एफ के, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एफ के जो इधर इसका को डोमेन है, यानी कि इसका जो सह प्रांत है उसको मैंने इधर लिखा है और इसका जो डोमेन है, प्रांत है, उसको मैंने इधर लिखा है। ठीक है, क्योंकि दोनों रियल नंबर ही है, लेकिन मैंने सुविधा अनुसार जो है वो इसमें एलिमेंट चुने हैं। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने जीरो वन टू जो लिखा था उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया और आर जो मैंने लिखा था इधर वाला माइनस वन जीरो वन उसको मैंने यहाँ लिख दिया। आप देखिए जैसे जीरो जीरो से मिला था तो ये वाला जीरो जीरो से मिल गया है, और इस वन से इधर के दो एलिमेंट मिले थे तो इस वन से इधर के दो एलिमेंट मैंने मिला दिए, माइनस वन और वन। क्योंकि ये फंक्शन एफ है तो इसका जो उल्टा होगा वो बिल्कुल उसका चित्र देखिए ऐसा बनेगा, तो ये जी है, ठीक है। अब जी के बारे में आपका क्या ख्याल है? जी के बारे में आपका ख्याल ये है कि जी एक फलन ही नहीं है, here g is not a function. क्यों? क्योंकि फंक्शन में क्या होता है कि कभी भी एक कभी भी एक इमेज का इसमें दो प्रतिबिंब नहीं बनता, एक एक ऑब्जेक्ट का कभी भी इसमें दो प्रतिबिंब नहीं बनना चाहिए। अगर दो प्रतिबिंब बन गया तो ये इमेज नहीं, तो ये जो है वो फंक्शन नहीं होगा। तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पे लिखा हुआ है कि जी फलन नहीं है, here g is not a function. जब ये फलन ही नहीं है तो एफ इनवर्स जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, एफ इनवर्स डजेंट एग्जिस्ट। तो हमारा आंसर भी हो गया कि ये जो है इसका एफ इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। कारण भी मैंने दे दिया कि जी जो होगा यानी इसका उल्टा जो होगा वो फलन होगा ही नहीं, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डील कर दिया। चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो हमारा है वो क्या कह रहा है, आइए देखते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि सिद्ध करिए कि साइन इनवर्स तीन बटा पांच माइनस कॉस इनवर्स बारह बटा तेरह बराबर साइन इनवर्स सोलह बटा पैंसठ। आइए इसका आंसर करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ये क्वेश्चन जो है वो लिख रखा है, साइन इनवर्स तीन बटा पांच माइनस कॉस इनवर्स बारह बटा तेरह is equal to sine inverse सोलह बटा पैंसठ। तो अब हम क्या करने वाले हैं, एल एच एस को हम सॉल्व करने वाले हैं, बाएं पक्ष को, और बाएं पक्ष को सॉल्व करके हम दायां पक्ष यानी आर एच एस लाने वाले हैं। ये मैंने लिख दिया। अब देखिए साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स को जोड़ने का डायरेक्ट कोई फॉर्मूला नहीं है, एक डायरेक्टली है sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two, लेकिन ये तो वैसा भी नहीं है। तो पहले हम इस कॉस को क्या करते हैं, साइन में कन्वर्ट कर लेते हैं, इसलिए क्योंकि जो हमको आर एच एस में भी लाना है वो साइन ही है, तो सबसे आसान यही है। तो साइन इनवर्स तीन बटा पाँच को ऐसे लिख लिया, माइनस का हो गया माइनस कॉस इनवर्स का, कॉस इनवर्स को साइन इनवर्स में लिखा। अब क्या होता है, फॉर्मूला होता है कि अगर आप कॉस इनवर्स को साइन इनवर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं तो इसका होता है cos inverse x is equal to sine inverse root over one minus x square. तो साइन इनवर्स दिया कॉस इनवर्स के बदले रूट ओवर वन माइनस, अब एक्स स्क्वायर के बदले मैंने डाल दिया बारह बटा तेरह का स्क्वायर। अब चलिए साइन इनवर्स तीन बटा पाँच का साइन इनवर्स तीन बटा पाँच माइनस का माइनस साइन इनवर्स का साइन इनवर्स, ये देखिए तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर में से बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस जाएगा तो पच्चीस, पच्चीस का रूट पाँच और नीचे तेरह का स्क्वायर यहाँ पे देखिए तेरह निकल जाएगा। तो यहाँ पे अब हो गया साइन इनवर्स तीन बटा पाँच और साइन इनवर्स पाँच बटा तेरह। अब क्या होगा, दोनों घटेगा तो एक फॉर्मूला होता है sine inverse x minus sine inverse y का, वो होता है sine inverse x into root over one minus y square और minus y root over one minus x square. तो उस अकॉर्डिंग से देख लीजिए साइन इनवर्स एक्स के बदले ये root over one minus y square के बदले ये माइनस बाई, फिर root over one minus x square के बदले ये। अब आइए आगे बढ़ते हैं, साइन इनवर्स का साइन इनवर्स तीन बटा पाँच का तीन बटा पाँच, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर में से पाँच का स्क्वायर पच्चीस गया, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का रूट बारह और तेरह स्क्वायर का रूट तेरह माइनस पाँच बटा तेरह।
पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस में से तीन का स्क्वायर नौ गया सोलह, सोलह का रूट चार और पाँच के स्क्वायर पच्चीस का रूट पाँच। अब देखिए साइन इनवर्स का साइन इनवर्स बारह तिया छत्तीस, तेरह पचे पैंसठ माइनस पाँच चौबीस, तेरह पचे पैंसठ, साइन इनवर्स का साइन इनवर्स पैंसठ पैंसठ का एल सी एम पैंसठ, छत्तीस में से बीस गया सोलह। तो देख लीजिए साइन इनवर्स सोलह बटा पैंसठ हमारा आर एच एस में आ चुका है, जो कि बिल्कुल सही है। साइन इनवर्स सोलह बटा पैंसठ लाना था तो ये हमारा हो गया आर एच एस के बराबर। चलिए अब चलते हैं तीसरे नंबर क्वेश्चन की ओर। ओके, तो जो हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन है उसमें कॉस इनवर्स माइनस हाफ का मुख्य मान निकालना है। तो इसको दो तरीके से मैंने हल किया है, चलिए आपको दिखाता हूँ। सबसे पहला है method one, cos inverse minus half का मुख्य मान निकालना है। तो मेथड वन में मैंने solution लिखा कॉस इनवर्स माइनस हाफ, तो एक फॉर्मूला होता है cos inverse minus theta is equal to एक सौ अस्सी minus cos inverse theta. Cos inverse minus theta का फॉर्मूला होता है एक सौ अस्सी माइनस कॉस इनवर्स थीटा, तो हमने लिख दिया पाई का पाई माइनस। अब देखिए कॉस कितना में प्लस हाफ देता है, कॉस कितना में प्लस हाफ देता है, पाई बटा थ्री में देता है, तो कॉस इनवर्स प्लस हाफ का वैल्यू पाई बाई थ्री हो जाएगा। अब इस ये दोनों घट जाएगा, थ्री पाई में से पाई गया टू पाई बाई थ्री, और देखिए टू पाई बाई थ्री जो है वो कॉस के जो कॉस कॉस इनवर्स का जो रेंज है है ना जीरो से पाई, उसके बीच देखिए बिलोंग भी कर रहा है, इसका मतलब टू पाई बाई थ्री है। टू पाई बाई थ्री जो आप देख रहे हैं वो मुख्य मान है इसका। ये हो गया मेथड वन। अब चलिए मेथड टू चलते हैं, जिसमें हमने कॉस इनवर्स माइनस हाफ को थीटा माना है, तो कॉस थीटा का वैल्यू हो गया है प्लस हाफ, तो कॉस थीटा का वैल्यू हो गया है माइनस हाफ। अब देखिए कॉस थीटा का कॉस थीटा, कॉस कितना में माइनस हाफ देता है, कॉस देता है माइनस हाफ कॉस एक सौ बीस में, ठीक है। अब देखिए थीटा का थीटा लिखा और एक सौ बीस का हो गया एक सौ बीस, और ये देखिए एक सौ बीस इसके रेंज में यानी इसके परिसर में, इसके परास में जो है वो बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो इन इन दो तरीकों से हम जो है इस क्वेश्चन का जो है वो आंसर निकाल सकते हैं और हमने निकाला। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन जो कि बहुत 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 ही ज़्यादा ईजी है, डिटर्मिनेंट है, एक्स का वैल्यू निकालना है, तो इसको गुना कर देंगे फोर एक्स माइनस पंद्रह चौ साठ बराबर जीरो, ठीक है। अब साठ इधर चला जाएगा, फोर एक्स का वैल्यू साठ, एक्स का वैल्यू साठ बटा चार यानी पंद्रह। बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन था ये। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इस डिटर्मिनेंट का जो है वो मान निकालना था, क्वेश्चन नंबर पाँच में ये डिटर्मिनेंट दिया हुआ था, इसका मान निकालना था। तो पहले हम इसको थोड़ा सा हल करेंगे, उसके बाद इसको निकाल लेंगे। तो पहले मैंने आर वन में R one minus R two कर दिया, फिर are to में मैंने R two minus R three कर दिया, ठीक है। तो इसे देखिए हुआ क्या, एक में से एक गया जीरो, ए माइनस बी, फिर A square minus B C में जब ये घटेगा तो बी स्क्वायर और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस सी ए। उसके बाद जब इससे ये गया तो एक में से एक गया जीरो, फिर बी माइनस सी, ओके, फिर बी माइनस सी, उसके बाद B square minus C A में, फिर सी स्क्वायर माइनस में गया और ए बी जो है वो प्लस में चला गया क्योंकि माइनस हुआ है। फिर जैसे आर थ्री था वैसे लिख दिया क्योंकि हमने संक्रियाएं ऑपरेशंस केवल आर वन और are to में किया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसको ऐसे लिख लिया, इसको जैसे था वैसे लिख लिया। इन दोनों में A square minus B square को एक जगह लाया और प्लस सी कॉमन लिया तो यहाँ बच गया ए और यहाँ बच गया, देखिए प्लस सी दोनों से कॉमन लिया तो यहाँ बच गया ए और यहाँ बच गया माइनस बी। यहाँ जीरो बी सी लिख दिया, बी स्क्वायर सी स्क्वायर को एक जगह किया, इससे फिर प्लस ए कॉमन लिया तो यहाँ बच गया बी और यहाँ बच गया माइनस सी। नीचे वाले को ऐसे ही लिख दिया। अब देखिए इसको ऐसे ही लिख दिया, इसको ऐसे ही लिख दिया, इसको मैंने लिखा है, इसमें भी देखिए ए माइनस बी है, यहाँ भी ए माइनस बी है, तो ए माइनस बी कॉमन ले लीजिए। तो A square minus B square का वैल्यू होता है A plus B into A minus B, तो ए माइनस बी कॉमन ले लिया तो ए प्लस बी बच गया और यहाँ बच गया प्लस में सी, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे देख लीजिए बी माइनस सी कॉमन लिया तो यहाँ बच गया B plus C, B minus C common लिया तो यहाँ बच गया बी प्लस सी और यहाँ बच गया देखिए ए। अब देखिए वन सेकेंड, अब देखिए वन सी और C square minus A B ऐसे ही लिख दिया। अब देखिए इससे आप ए माइनस बी कॉमन ले लीजिए और इससे आप बी माइनस सी कॉमन ले ले लीजिए, तो ये बच गया जीरो, यहाँ पे बच गया एक और इधर बच गया A plus B plus C, ये तो कॉमन लेवा गया, ये जीरो, ये एक और यहाँ पे बच गया A plus B plus C, ठीक है। इसको मैंने ऐसे ही लिखा। अब देखिए एक रूल होता है कि अगर किसी डिटर्मिनेंट का, अगर किसी सारणिक का दो रो या दो कॉलम है ना, दो पंक्ति या दो स्तंभ सेम हो जाए तो उसका मान जीरो होता है। तो देखिए ये सेम हो गया तो इसका वैल्यू हो गया जीरो, तो ऐसे कंडीशन में फाइनल वैल्यू हो गया जीरो आंसर। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो सिक्स नंबर क्वेश्चन में चार चीजों के मान निकालने थे, एक्स वाई जेड और ए के। तो बहुत ही आसान है, दोनों तरफ तुलना कर दीजिए, कंपेयरिंग बोथ साइड्स। तो एक्स प्लस थ्री का वैल्यू जीरो, तो एक्स का वैल्यू माइनस थ्री। उसी प्रकार से टू वाई प्लस एक्स का वैल्यू माइनस सेवन, तो वाई का वैल्यू कितना हो गया, वाई का वैल्यू हो गया minus seven minus x, minus seven minus x और बटा में टू, तो माइनस सेवन माइनस एक्स के बदले माइनस थ्री बटा में टू। अब देखिए माइनस सात माइनस माइनस प्लस थ्री बटा टू, तो माइनस सात प्लस थ्री माइनस फोर बटा टू माइनस टू। उसी प्रकार से नीचे आइए, जेड माइनस वन का वैल्यू हो गया थ्री, तो जेड का वैल्यू हो गया चार। उसी प्रकार से फोर ए माइनस सिक्स का वैल्यू हो गया टू ए, तो तो यहाँ पे देखिए टू ए इधर आ गया, तो फोर ए में से टू ए गया, टू ए का वैल्यू प्लस सिक्स, तो ए का वैल्यू सिक्स बटा टू यानी थ्री। तो यहाँ पे देखिए फाइनली मैंने लिख दिया एक्स का वैल्यू माइनस थ्री, वाई का वैल्यू माइनस टू, जेड का वैल्यू फोर और ए का वैल्यू थ्री, ठीक है। देखिए अगर कैलकुलेशन में कहीं किसी क्वेश्चन में मिस्टेक होती है तो आप कमेंट बॉक्स में आ सकते हैं। हालांकि हंड्रेड परसेंट इसको पूरा पूरा सही किया है, लेकिन मैथमेटिक्स से कैलकुलेशन होती है थोड़ी सी, ठीक है। तो देख लेंगे अगर कहीं कैलकुलेशन में मिस हुआ होगा तो बता देंगे। अब देखिए ए का वैल्यू दिया हुआ है, बी का वैल्यू दिया हुआ है, A into B, B into A निकालना है, ठीक है। तो ये जो मान दिया हुआ था, मैं आपको ये क्वेश्चन दिखाता हूँ। इसमें देखिए ऑर्डर जो मैंने लिखा है वो नहीं लिखा हुआ था, वन सेकेंड।
यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो सात नंबर क्वेश्चन है इसमें देखिए मैंने यहाँ पे ये देखिए प्लेन है, इसमें कहीं ऑर्डर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन देखिए मैंने जो क्वेश्चन किया है उसमें देखिए मैंने नीचे ऑर्डर लिखा है, टू बाई थ्री है ये और ये थ्री बाई टू है, ठीक है। अब देखिए फ़ायदा क्या है, अब फ़ायदा ये है इसको लिखने से कि जब आप ए इंटू बी या बी इंटू ए निकालेंगे, जब आप ए इंटू बी या बी इंटू ए निकालेंगे तो आपको एक फ़ायदा क्या होगा, आपको फ़ायदा होगा कि कितना टर्म में निकालना है वो आपको पहले पता चल जाएगा। तो देखिए ए बी निकाल रहा हूँ, ये दो बाई तीन और तीन बाई दो है तो तीन तीन कॉमन है, ए बी डिफाइन होगा और किस ऑर्डर का होगा, देखिए इसका लास्ट वाला और इसका फर्स्ट वाला कॉमन है, सेम है, तो ए इंटू बी डिफाइन हो जाएगा, मतलब निकल जाएगा। और ये किस ऑर्डर का होगा, तो इधर कौन कौन बच गया है, दो और दो, तो ये टू बाई टू ऑर्डर का होगा। अब चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, एक गुना एक एक, जीरो गुना माइनस दो जीरो और दो गुना माइनस तीन माइनस छः, एक गुना एक ये ऐसे भागता है, ये ऐसे भागता है, एक गुना एक एक, जीरो गुना माइनस दो जीरो और दो गुना माइनस तीन माइनस छः। अब देखिए माइनस दो जीरो और दो, माइनस दो जीरो और दो, ठीक है। उसी प्रकार से नीचे आइए, ये देखिए जीरो माइनस दो माइनस छः, अब यहाँ आइए जीरो तीन दो, अब इन सबों को जोड़ दूंगा, माइनस छः वन माइनस फाइव, माइनस छः वन माइनस फाइव, यहाँ जीरो, यहाँ माइनस एट और यहाँ तीन दो पाँच। यहाँ पे देखिए मैंने लिख दिया है minus five zero minus eight और पाँच, दो बाई दो ऑर्डर का। बी इंटू ए निकालते हैं, बी इंटू ए परिभाषित होगा कि नहीं, पहले बी लिख दिया फिर ए लिख दिया। अब देखिए यहाँ इसका लास्ट वाला यानी कि इसके स्तंभों की संख्या दो, नंबर ऑफ कॉलम्स दो और नंबर ऑफ रोज दो है ना, बाद वाले का, तो डिफाइन हो जाएगा कितना बाई कितना का होगा, ये ये होगा थ्री बाई थ्री का। चलिए अब मल्टीप्लाई करते हैं, एक एक आई एक, माइनस दो गुना जीरो जीरो, जीरो माइनस दो, दो माइनस चार, फिर नीचे आइए माइनस दो जीरो जीरो तीन माइनस चार, तीन दूनी छः, माइनस तीन जीरो जीरो एक माइनस छः प्लस टू, ठीक है। अब जोड़ दीजिए, एक जीरो एक minus two minus two minus two three, छः में से चार गया दो, माइनस थ्री प्लस वन और माइनस फोर। तो ये देखिए A into B B into A अच्छे तरीके से मैंने निकाल लिया, आपको प्रोसेस भी बता दिया। अब आइए देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है y is equal to root over a x square plus b x plus c, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो हिंदी वाले लिख सकते हैं y को x के सापेक्ष अवकलित करने पर, या इंग्लिश वाले लिख सकते हैं differentiating y with respect to x।
तो ये y जो है वो हमारा डी वाई बटा डी एक्स में कन्वर्ट हो जाएगा जब हम y को x के सापेक्ष अवकलित करेंगे। अब होता क्या है, पहले जो अंदर वाला फंक्शन है उसका डिफरेंशिएशन हो गया x के सापेक्ष, अब अंदर वाले फंक्शन के सापेक्ष इस पूरे रूट ओवर समथिंग का डिफरेंशिएशन होगा। तो चलिए इसका डिफरेंशिएशन देख लेते हैं। ए का ए, एक्स स्क्वायर का two x plus b x का हो गया बी, सी खत्म, कांस्टेंट है। फिर रूट ओवर समथिंग का डिफरेंशिएशन होता है वन बटा टू रूट समथिंग, ठीक है। अब देखिए फाइनली इन दोनों को हम कंबाइन कर देंगे, टू एक्स प्लस बी बटा में two root over a x square plus b x plus c. बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नाइन नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन जो आप देख पा रहे हैं उसमें क्या दिया हुआ है ये देख लीजिए अच्छे तरीके से। नाइन नंबर क्वेश्चन में ओके नाइन नंबर क्वेश्चन में y is equal to sine root over sine root x, ठीक है। इसमें भी वही चीज करेंगे, डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स या differentiating y with respect to x. Hindi वाले भी ये लिख सकते हैं, अगर हिंदी में ही लिखना चाहते हैं तो फिर वही लिखे y को x के सापेक्ष अवकलित करने पर, तो यहाँ पे हमारा डी वाई बटा डी एक्स हो गया। फिर से मैंने बोला अंदर से चलना है, पहले डी बटा डी एक्स निकल गया रूट एक्स का, फिर डी बटा डी ऑफ रूट एक्स के सापेक्ष साइन रूट एक्स का, फिर डी बटा d of sine root x के सापेक्ष, फिर डी बटा d x sine root x के सापेक्ष। यहाँ पे देखिए एक चीज मैंने गलती कर दिया है, डी बटा d x sine root x के सापेक्ष root over sine root x का, ठीक है। फिर यहाँ पे एक और टर्म जुड़ेगा, फिर डी बटा d of root over sine root x के सापेक्ष, जो हमारा फाइनल फंक्शन है sine root over sine something का। यहाँ पे चार टर्म टूटेगा, पहले हो गया एक्स के सापेक्ष इसका, फिर रूट ओवर एक्स के सापेक्ष साइन इसका, फिर फिर डी बटा d of sine root x के सापेक्ष root over sine x sine root x का, और फिर root over sine root x के सापेक्ष टोटल का, ठीक है। तो चलिए इसका हो गया रूट ओवर समथिंग का वन बटा root two root something, sine something का कॉस समथिंग, फिर यहाँ पे देखिए रूट ओवर समथिंग है, फिर यहाँ पे रूट ओवर समथिंग है, तो इसका हो गया two root sine root x, ठीक है। और फिर इधर जो साइन रूट समथिंग है उसका हो गया कॉस रूट समथिंग, ठीक है। तो यहाँ पे टू रूट एक्स का टू और टू ये गुना होके हो जाएगा फोर, रूट एक्स का रूट एक्स, फिर इधर हो जाएगा रूट साइन रूट एक्स। आप चाहें तो इन दोनों रूट को कंबाइन कर सकते हैं। ऊपर हो गया कॉस रूट एक्स और cot root cos root over sine root x, okay. तो यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन भी डील हो गया, इसमें थोड़ा सा लेवल था हल्का सा। चलिए अब दस नंबर क्वेश्चन आते हैं। Y is equal to e to the power root x log cos root x, differentiating y with respect to x, okay. तो अब देखिए डी वाई बटा डी एक्स दो फंक्शन है, तो फॉर्मूला हो गया first function differentiation of second function plus second function differentiation of first function, ठीक है। E to the power root x का e to the power root x, अब अंदर से चलिए रूट एक्स का डिफरेंशिएशन वन बटा टू रूट एक्स, फिर फिर देखिए कॉस रूट एक्स का डिफरेंशिएशन यहाँ पे हो जाएगा माइनस साइन रूट एक्स, ठीक है, अच्छे तरीके से देखिए, रूट एक्स का वन बटा two root x, cos root x का माइनस साइन रूट एक्स और लॉग समथिंग का वन बटा समथिंग, ठीक है, प्लस अब लॉग कॉस रूट एक्स का इतना, फिर रूट ओवर एक्स का हो गया वन बटा टू रूट एक्स, फिर e to the power something का e to the power something. अब आप कॉमन क्या ले सकते हैं, आप कॉमन ले सकते हैं, देखिए e to the power root x और बटा में वन बटा टू रूट एक्स हमने कॉमन ले लिया दोनों से, तो यहाँ पे बच गया देखिए साइन रूट माइनस में sine root x, one second, minus में साइन रूट एक्स बटा कॉस रूट एक्स, तो यहाँ पे ये हो गया माइनस में टेन रूट एक्स, ठीक है, और यहाँ पे ये हो गया लॉग कॉस रूट एक्स, ठीक है। तो ये भी हमारा क्वेश्चन एक तरीके से जनरल लेवल का था, मॉडरेट लेवल का था, लेकिन अच्छा था, इसको हमने सॉल्व कर लिया। अब चलिए आगे चलते हैं। ये एक बहुत ही अच्छे लेवल का क्वेश्चन था, एक्स पर power m into y to the power n बराबर एक्स पर पावर एम प्लस वाई पर पावर एन। इसको जो है वो आपको डिफरेंशिएशन इसका निकालना था, तो दोनों और मैंने एक्स के सापेक्ष अवकलित किया, differentiating both sides with respect to x, तो डी बटा डी एक्स ऑफ इतना प्लस डी बटा डी एक्स ऑफ इतना। अब देखिए यहाँ पे दो फलनों का गुणनफल है, तो first function differentiation of second function plus second function differentiation of first function, इसको मैंने समीकरण एक माना है, ये आगे काम देगा। यहाँ भी देखिए फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन प्लस सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन। अब देखिए x to the power n हो गया, एम हो गया, ये एन बाहर आ गया, y to the power n minus one differentiation हो गया, और चूंकि एक्स के साथ एक डिफरेंशिएशन हुआ है बाई का, तो यहाँ पे डी वाई बटा डी एक्स आ जाएगा। अब देखिए y to the power n का y to the power n, इसका हो गया m x to the power m minus one बराबर में m x to the power m minus one plus d बटा डी एक्स ऑफ इतना हो गया n y to the power n minus one, फिर डी वाई बटा डी एक्स। अब मैंने क्या किया, एन को बाहर किया, एक्स पे पावर एम, अब इसको क्या किया, बाई पे पावर एन बटा बाई लिख दिया। क्यों लिखा, क्योंकि मैं इसको जो है वो समीकरण एक जैसा मैंने बना दिया, ये जो ऐसा था उसको मैंने समीकरण एक जैसा बना दिया। यहाँ पे देखिए बाई को नीचे ले जाके डी वाई बटा डी एक्स, यहाँ भी वही किया, एम बाहर चला गया और ये वाला जो देख रहे हैं माइनस वन, उसमें एक्स को मैंने नीचे कर दिया, एक्स पे पावर एम बाई पे पावर एन, ये भी क्वेश्चन जैसा हो गया। एम का एम लिख दिया, x to the power m minus one ऐसे ही, एन का n, y to the power n minus one ऐसे ही, डी वाई बटा डी एक्स। अब देखिए यहाँ एक डी वाई बटा डी एक्स एक यहाँ है, दोनों को एक तरफ कीजिए तो मैंने इसको उधर ले गया, डी वाई बटा डी एक्स कॉमन ले लिया, यहाँ पे बच गया n x to the power m y to the power n बटा बाई, और ये इसमें जो है वो घट गया है तो हो गया है minus n y to the power n minus one. उसके बाद इस टर्म को हम इधर लाएंगे तो m x to the power m minus one minus ये वाला हो गया m x to the power m y to the power n बटा एक्स। अब देखिए होगा क्या, अब इन दोनों से हम एन कॉमन ले लेंगे और इन दोनों से हम एम कॉमन ले लेंगे और फिर यहाँ पे लघुत्तम लगा देंगे एल सी एम, तो यहाँ पे हो जाएगा x to the power m y to the power n, x to the power m y to the power n और माइनस में चला जाएगा ये जब इससे गुना होगा तो y to the power n, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे एम कॉमन हो जाएगा, x to the power m हो जाएगा इससे गुना होकर और माइनस में x to the power m y to the power n। तो देखिए यहाँ पर हो भी चुका है।
यहाँ पे देखिए हो भी चुका है। अब हमारा जो इक्वेशन वन था, अब हमारा जो इक्वेशन वन था, हम उस इक्वेशन वन का हम उस इक्वेशन एक का समीकरण एक का जो है वो यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो समीकरण एक है क्या, इसको हम देख लेते हैं। समीकरण एक हमारा था x to the power m into y to the power n is equal to x पर पावर एम प्लस वाई पर पावर एन, जिसको मैंने उधर समीकरण एक मान रखा था। ये आपको लिखना नहीं है जो कि पिछले पेज में है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि एन कॉमन लेंगे, एल सी एम लेंगे तो ये डी वाई बटा डी एक्स के बगल वाला इतना हो जाएगा और इधर इतना हो जाएगा। अब देखिए मैंने क्या किया, अब देखिए मैंने क्या किया, x to the power m y to the power n में अगर ये इधर चला जाएगा माइनस में तो क्या बचेगा, x to the power m बचेगा ओनली। देखिए इसको मैंने लिख दिया, इसको हटा के x to the power m, d y बटा डी एक्स का डी वाई बटा डी एक्स, एम बटा एक्स, इसका जो एक्स था उसको इसके बटा में ले आया। अब देखिए x to the power m में जब ये जाएगा घटेगा, वन सेकेंड ओके, तो अब देखिए x to the power m में x to the power m में जब ये वाला घट जाएगा तो क्या होगा, तो हमारा बच जाएगा minus y to the power n, जो मैंने यहाँ पे लिख लिया है। यहाँ पे मैंने लिख दिया फ्रॉम फर्स्ट यानी इक्वेशन वन से। अब देखिए क्या होगा, डी वाई बटा d x is equal to m के बटा में एन चला जाएगा, माइनस वन बाहर आ जाएगा, एम के बटा में एन चला जाएगा, माइनस वन माइनस बाहर आ जाएगा, y to the power n में वाई गुना होगा तो y to the power n n plus one, और x में x to the power m गुना होगा तो x to the power m plus one. तो यहाँ पे देख लीजिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन को भी मैंने डील कर लिया है। अब चलिए बारह नंबर क्वेश्चन था y पर power y is equal to x to the power x one बटा एक्स, इसको सॉल्व करना है तो मैंने इसको समीकरण एक लगा लिया है और दोनों ओर जो है वो लॉग ले लिया है। लॉग इसलिए ताकि इसका वन बटा एक्स नीचे उतर सके, तो दोनों ओर मैंने लॉग ले लिया है। तो ये हो गया लॉग बाई वन बटा एक्स बाहर मतलब उतर गया नीचे पावर, फिर यहाँ हो गया लॉग एक्स। अब इसमें इस एक्स को मैंने इधर ले आया, x log y is equal to log x, इसको हम समीकरण दो लगा लेंगे, ठीक है। X log y is equal to log x, इसको हम समीकरण दो लगा लेंगे। अब हम हमने लिखा differentiating both sides with respect to x, Hindi वाले लिख लेंगे एक्स के सापेक्ष दोनों ओर अवकलित करने पर, या फिर आप ये भी लिख सकते हैं। तो first function differentiation of second function one बटा बाई, और फिर चूंकि बाई का एक्स के सापेक्ष हुआ है तो डी वाई बटा d x plus second function log y, और एक्स का डिफरेंशिएशन एक्स के सापेक्ष वन, फिर लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बटा एक्स, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब हमने इस एक्स बटा बाई को जो है, वन सेकेंड, अब हमने इस एक्स बटा बाई को जो है वो यहाँ पे रखा है, ठीक है, ओके। तो अब हम क्या करने वाले हैं, इस x को हम इधर मल्टीप्लाई करने वाले हैं, इस x को हम इधर मल्टीप्लाई करने वाले हैं, तो यहाँ बन जाएगा एक्स स्क्वायर बटा बाई डी वाई बटा d x plus x log y is equal to one. तो यहाँ पे देखिए बन चुका है, जब इधर वाला x जो है वो इधर आ गया तो ये हो गया एक्स स्क्वायर बटा बाई डी वाई बटा d x plus x log y is equal to one. अब जरा सा आप समीकरण दो में आइए, एक्स लॉग बाई का मान कितना है, लॉग एक्स, तो यहाँ पे देखिए एक्स लॉग बाई का मान आगे मैं लॉग एक्स रखूंगा। अब देखिए डी वाई बटा डी एक्स कितना हो गया, one minus x log y डी वाई बटा डी एक्स कितना हो गया one minus x log y, और ये जो बाई है वो ऊपर चला गया, एक्स स्क्वायर नीचे आ गया मल्टीप्लाई में। अब देखिए वन का मैंने लिखा है वन एक्स लॉग बाई, जो मैंने कि आपको बताया कि एक्स लॉग बाई का वैल्यू कितना है, एक्स लॉग बाई का वैल्यू है लॉग एक्स, तो यहाँ पे मैंने एक्स लॉग बाई के बदले डाल दिया है लॉग एक्स। अब देखिए बाई जो था, बाई का जो वैल्यू था x to the power one बटा एक्स, वो मैंने यहाँ डाल दिया, एक्स स्क्वायर को ऐसे ही छोड़ दिया। अब इन दोनों में डिवाइड लग गया, x to the power one बटा एक्स माइनस टू, पावर घट गया, फिर वन माइनस लॉग एक्स, ये हमारा हो गया आंसर। तो ये भी क्वेश्चन अपने आप में बहुत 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 अच्छा था। चलिए अब तेरह नंबर क्वेश्चन इंटीग्रेशन है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। Integration sine three x into cos six x d x, इसको हम लोग रूपांतरण विधि यानी ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से बनाने वाले हैं। तो इसको हम ढालने वाले हैं two into sine A into cos B के फॉर्मूला में या two into cos A into sine B के फॉर्मूला में। तो टू चाहिए तो मैंने हाफ कॉमन लिया और यहाँ पे दो दे दिया। अब देखिए कॉस के बगल में बड़ा है तो बड़ा वाला मान मैंने इधर रखा, छोटा वाला मान मैंने इधर रखा। अब हाफ का half two into cos A into sine B का फॉर्मूला होता है sine A plus B minus sine A minus B, ठीक है, तो वो मैंने यहाँ पे लगा दिया है साइन ए प्लस बी। ये फॉर्मूला होता है two into cos A into sine B का, sine A plus B minus sine A minus B, okay. तो हाफ का हाफ, फिर साइन छः एक्स तीन एक्स नाइन एक्स और माइनस फिर साइन छः एक्स में से तीन एक्स गया तो तीन x d x, okay. Half का हाफ, अब साइन समथिंग का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस समथिंग, अब नौ एक्स का डिफरेंशिएशन नौ नीचे, फिर माइनस फिर माइनस साइन थ्री एक्स का प्लस कॉस थ्री एक्स और बटा में इसका डिफरेंशिएशन थ्री नीचे प्लस सी। तो फाइनली ये हो गया ये और ये गुना होके तीन दूनी छः कॉस थ्री एक्स बटा छः minus minus cos nine x बटा नौ दूनी अठारह प्लस सी, ये हमारा हो गया अगला आंसर तेरह नंबर का। अब चलिए चलते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर। तो जो हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन है वो इस तरह का क्वेश्चन है, देखने में काफ़ी डिफिकल्ट लग रहा है लेकिन असल में बहुत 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 ईजी है। मैंने इसका जो है वो इसके अपोजिट, यानी कि कहने का मतलब है कि इसके अपोजिट साइन वाले से नीचे ऊपर जो है वो मल्टीप्लाई कर दिया है। देख लीजिए ये जो प्लस वाला है इसका माइनस वाला मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया है, है ना, जिसको कंजुगेट बोला जाता है, जी हाँ। तो ये हमारा हो गया, ए प्लस बी पहले से था, ये माइनस बी हमने गुना कर दिया तो A square minus B square हो गया। अब देखिए अब देखिए A square minus B square यानी कहने का मतलब है sec square theta minus tan square theta का वैल्यू वन होता है, तो नीचे तो वन हो गया, sec into sec sec into sec गुना गुना होके हो गया sec sec x into sec x गुना होके हो गया sec square x minus sec x into tan x, okay. अब देखिए सेक स्क्वायर एक्स का डिफरेंस इंटीग्रेशन हो गया टेन एक्स और sec x into minus sec x into tan x का हो गया sec x plus c, okay. तो यहाँ पे हमारा आप देख सकते हैं, ओके, तो यहाँ पे आप हमारा देख सकते हैं कि tan x minus sec x plus c इसका जो है वो आंसर आ गया है। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
ये एक डिफिनिट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, तो इंटीग्रेशन जीरो से pi by two sine cube x into theta d theta, तो जीरो से पाई ऐसे ही रह गया। साइन क्यू एक्स का हम यहाँ पे साइन क्यू थीटा का फॉर्मूला डाला, three sine theta minus sine three theta बटा फोर। अब देखिए एक बटा चार को बाहर लेके चल गया, तीन हो गया बाहर, साइन थीटा का इंटीग्रेशन हो गया जीरो से पाई बटा टू, फिर माइनस साइन थ्री थीटा का इंटीग्रेशन मैंने लगा लिया है, वन बटा फोर का वन बटा फोर, थ्री का थ्री, कॉस साइन थीटा का जो इंटीग्रेशन होगा माइनस कॉस थीटा, उसके बाद रेंज लिख दिया जीरो से पाई बाई टू, फिर माइनस का माइनस, फिर इसका भी हो गया माइनस कॉस थ्री थीटा और थ्री थीटा का डिफ्रेंशिएशन थ्री नीचे, फिर ये भी हो गया जीरो से पाई बाई टू, एक बटा चार का एक बटा चार, तीन का तीन। अब देखिए माइनस में क्या होता है, ऐसे ऊपर वाला पहले पुट होता है, नीचे वाला बाद में, माइनस में उल्टा हो जाता है, पहले नीचे वाला पुट होता है तब ऊपर वाला पुट होता है, पहले कॉस जीरो फिर माइनस में कॉस पाई बाई टू, ठीक है। उसके बाद माइनस माइनस हो गया प्लस, ये भी वन बटा थ्री मैंने बाहर निकाल लिया। फिर देखिए ये तो चूंकि प्लस हो चुका है तो पहले ऊपर वाला पुट होगा cos three pi by two और उसके बाद हो जाएगा minus pi by two put हुआ है, मतलब यहाँ पे थ्री है तो थ्री पाई बाई टू हो गया। अब देखिए फिर जाएगा माइनस में कॉस जीरो, ठीक है। अब इसका फाइनल कितना हो जाएगा one by three, three cos zero का मान हो जाएगा वन और इसका वैल्यू हो जाएगा जीरो कॉस नब्बे का। फिर यहाँ पे प्लस में हो जाएगा यानी यहाँ पे वन बचेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे वन बटा three cos three pi by two यानी दो सौ सत्तर का वैल्यू जीरो और ये माइनस एक हो जाएगा यहाँ पे। तो चलिए क्या हुआ है देख लीजिए, वन बटा थ्री, थ्री का थ्री, फिर वहाँ पे मैंने बताया था कि वन बचेगा, वन बाई थ्री, फिर एक हो गया जीरो, फिर माइनस वन। अब देखिए एक बटा चार, तीन इकाई तीन और माइनस यहाँ पे हो गया वन बटा थ्री, तो तीन तीन नौ, नौ में से एक गया आठ, आठ बटा चार और बटा में तीन, चार से ये दो बार का कट गया, तो फाइनल हमारा आंसर आ गया दो बटा तीन। तो देखिए बच्चों मैंने तीस मिनट से भी प्लस का वीडियो बना लिया, पंद्रह क्वेश्चन मैंने डील कर लिए। इसके अलावा बहुत सारा क्वेश्चन इसमें और है शॉर्ट टाइप का और लॉन्ग टाइप का। तो नेक्स्ट जो हमारा होगा उसमें मैं शॉर्ट और लॉन्ग के जो है वो सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा। तो इसके पहले अगर आपको क्वेश्चन चाहिए तो पहले सुन लीजिए, क्वेश्चन अगर चाहिए तो पहले आप इसको इतना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि आज रात तक जो है कम से कम टू थाउजेंड से थ्री थाउजेंड व्यू जब जब पार करेगा तो आज शाम में ही मैं जो है वो वीडियो ले आऊँगा। तो प्लीज़ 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 शेयर कीजिएगा। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि ये सॉल्यूशन वीडियो आप लोग के लिए बहुत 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 यूजफुल साबित हो। अगर अच्छा लगा तो ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें। मिलता हूं आगे के सारे क्वेश्चंस के साथ। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।